उत्तर प्रदेश की सड़कों के हाल बेहाल है। Farrukhabad जिले में तो कई जगह सड़कें दिखाई ही नहीं दे रही है। यहाँ केवल दूर दूर तक गड्ढे ही नजर आ रहे हैं।
उत्तर प्रदेश की सड़कों को गड्ढा मुक्त बनाने के लिए प्रदेश सरकार लगातार काम कर रही है। प्रदेश के मुखिया योगी आदित्यनाथ ने सड़क को गड्ढा मुक्त करने के लिए 15 नवंबर तक का समय दिया था, लेकिन जमीनी हालत अभी भी अलग है। Farrukhabad और कानपुर को जोड़ने वाले भोजपुर, जहानगंज और शरफाबाद मार्ग पर सड़कों के किनारे गड्ढे अभी भी दिखाई दे रहे हैं। यही नहीं, इन गड्ढों के कारण लगातार हादसे भी हो रहे हैं। वहीं इटावा बरेली मार्ग हादसों के कारण मौत का हाईवे भी कहा जाने लगा है। इसके बावजूद प्रशासन यहां गंभीरता नहीं दिखा रहा है। Farrukhabad की कई प्रमुख सड़कें अभी भी मरम्मत की राह देख रही हैं। खराब सड़कों को लेकर स्थानीय लोगों में भी खासा आक्रोश है। सड़कों की खस्ता हाल का जायजा लिया हमारे संवाददाता सत्यम कटियार ने।
योगी सरकार ने जिस तरीके से 15 नवंबर तक सड़कों को गड्ढा मुक्त करने के निर्देश दिए हैं, या आखिर ज़मीनी स्तर पर क्या कुछ हकीकत है, इसी को लेकर जानने के लिए आज हम मौजूद हैं Farrukhabad के भोजपुर मुख्य मार्ग पर। ये वही गांव है जिसके नाम से ही यहां पर एक विधानसभा है, सत्ता में आए और लोग यहां पर जो लगातार विकास के दावे करते हैं, उसी को लेकर उस गाँव को जोड़ने वाला जो मुख्य मार्ग है वो पूरी तरीके से गड्ढामय दिख रहा है। जिस तरीके से देखें तो यहाँ पर बड़ी समस्याएँ हैं वो देखने को मिल रही है। ज़मीनी स्तर पर जो गड्ढा मुक्त सड़क के दावे किए जाते थे वो पूरी तरीके से यहाँ पर निरर्थक साबित हो रहे हैं। मेरे पीछे आप देखेंगे जो ये रोड है, गड्ढे हैं, वो पूरी तरीके से बड़े दिख रहे हैं। आखिर जब आज 14 तारीख है, 2 दिन बचे हुए हैं, क्या यहाँ पर इस रोड के सूरत हाल बदलेंगे?
ये रोड याकूबगंज तिराहे से रैंगाई तक
अच्छा, कितनी सालों से ये समस्या है?
6-7 सालों से ऐसे ही पड़ा टूटा।
अच्छा, सरकार कहती है 15 नवंबर तक इस रोड को गड्ढा मुक्त किया जाएगा, क्या लग रहा है आपको?
हमें दिख नहीं रहा बिल्कुल,
अब अगर होता तो अब तक सही हो जाता।
सरकार के यहाँ पे कोई नुमाइंदे आते हैं देखने?
नहीं, कोई नहीं।
क्या रहा भैया यहाँ पे, कब तक हो, कोई उम्मीद है?
कोई उम्मीद नहीं दिखती है। आज 6 साल हो चुकी हैं इस रोड को खंडर बना हुआ है, आने जाने में बहुत बड़ी समस्या है।
अच्छा,
और गंगा जी की कटान पे बिल्कुल ये रोड तो गंगा जी के किनारे मंदिर के पास में बिल्कुल ही ख़त्म हो चुका है, यातायात बंद है। दूसरी रास्ता से हम लोगों को आना जाना इस रोड पे है।
सूबे में योगी सरकार आने के बाद कितना रोड का परिवर्तन देखने को मिला है?
भाई मेरे यहाँ तो कोई रोड परिवर्तन आज तक नहीं हुआ है। जब से योगी सरकार हो या मुलायम हो, किसी की सरकार हो, यहाँ कोई सुनने वाला है ही नहीं है।
कोई उम्मीद है कब तक सही हो पाएगी?
कोई उम्मीद नहीं दिखती भाई, यहाँ कोई अधिकारी हाल लिवाल लेने वाला है ही नहीं।
क्या दिक्कतें आ रही हैं आपको?
इस रोड पे गड्ढे बहुत हैं, रोड ख़राब है, इसको सही होना चाहिए। ये बिल्कुल बेकार रोड है, यहाँ से लेके और आखिरी तक बिल्कुल बेकार रोड है।
कब कितनी दिक्कतें होती? गड्ढे हैं, मार्ग, बाइक को, वाहन को क्या दिक्कत होती है?
गड्ढे भी हैं, बाइक भी चलाने में परेशानी होती है, ट्रैक्टर भी निकलने में, हर चीज़ निकलने में दिक्कत होती है। जगह जगह रोड बेकार है, टूटा पड़ा हुआ है।
क्या उम्मीद है कब तक सही होगा?
अब ये तो सरकार जाने कब तक सही होगा, हम लोगों का कहने का फ़र्ज़ है, बता रहे हैं आपको। सरकार जाने कब तक सही होगा, कब तक नहीं होगा, हम लोग क्या कहें।
ये रोड कब से खराब है?
ये रोड बहुत टाइम से ख़राब है, कम से 2 साल हो गई हैं, 2-3 साल हैं।
कितने सालों से? अच्छा, सूबे में सरकार लगातार गड्ढा मुक्त सड़क करने वादे कर रही है, क्या यहाँ पर नजर आ रहा है?
यहाँ पर कोई नहीं आता है, कोई नहीं, कोई देखभाल नहीं है इधर।
कोई नहीं आता,
वोटिंग के बाद कोई फिर
कोई उम्मीद है कब
बहुत
आवते ना।
तक बनेगा?
कोई उम्मीद ही नहीं लग रही है।